हेलो गाइस, हाय नमस्ते, मैं संजू, आप सभी का स्वागत है हमारे फौजी सिस्टर किचन में। चलिए आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार गर्मी स्पेशल रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे तरबूज का जूस, वो भी बिना मिक्सर जार, बिना जूसर के, और हाथ से बना करके रेडी करेंगे और काफ़ी स्वादिष्ट। तो एक बार आप जब इस तरह से जूस बनाना देख लेंगे ना, तो यकीन मानिए आप बार बार इसी तरह से तरबूज का जूस बनाएंगे और बच्चे तो आपको परेशान कर देंगे ऐसे जूस पीने के लिए, इतना स्वादिष्ट बनता है। तो आप तरबूज को इस तरह से कट कर लीजिएगा। आपको जो भी काला वाला, छोटा वाला या बड़े वाला तरबूज जो भी मिले, आप उसे बस मार्केट से उठा के लेके आइए और इस तरह से आप इसे कट कर लीजिएगा। आप किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इसी शेप में कट करना है। तो आप एक बार इस तरह से तरबूज के जो छिलके हैं ना उसे अलग कर लीजिएगा और तरबूज के रेड वाले जो भाग है ना उसे अलग कर लेना है। तो थोड़े से सावधानी से हाथ के ऊपर चाकू ना आए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे फ्रेंड। तो इस तरह से हमने सारे तरबूज को कट कर लिया है और बस इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर रहे हैं। आप चाहे तो इसे और भी छोटे पीस में कट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने सारे तरबूज को थोड़े छोटे पीस में कर लिए हैं। अब जूस बनाने के लिए हमें चाहिए होगा एक बड़ा सा बाउल और एक छन्नी, साथ ही हमें चाहिए होगा एक मैसर। तो अब हम इसमें थोड़े से तरबूज को डालेंगे और इस तरह से इसे दबाएंगे। बहुत ही आसानी से तरबूज का जूस बन जाता है फ्रेंड, और बहुत ही कम टाइम में। तो इस तरह से बनाने से क्या होता है ना कि तरबूज के बीज जो है वो पीसते नहीं हैं, इससे तरबूज का जो जूस बनता है वो काफ़ी स्वादिष्ट बनता है। तो देख सकते हैं कितना कम टाइम लग रहा है। तो इसी तरह से हम सारे तरबूज को मैश कर लेंगे और उसके जूस निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा बीज निकल गया है और तरबूज से भी अच्छे से मैश कर लिया है हमने। देख सकते हैं कितना सारा जूस बना है। और देखिए एकदम से बीज साबुत है, एक भी बीज टूटे या पीसे नहीं है। और जब आप मिक्सर जार में इसे ग्राइंड करते हैं या जूसर में, तो बीज भी साथ में पीस जाता है, जिससे तरबूज का जूस थोड़ा सा उसका टेस्ट चेंज हो जाता है। तो एकदम से हेल्दी और नेचुरल तरीका से आप बनाइए तरबूज का जूस, काफ़ी स्वादिष्ट है बिना किसी मिलावट के। अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठा पसंद है तो बस यहीं पे आप डाल दीजिएगा थोड़े से चीनी और उसे मिक्स कर लीजिएगा, तो तरबूज के जूस और भी मीठे और भी स्वादिष्ट हो जाएंगे। तो देखिए एक बार हम इसे मिक्स कर लेते हैं। मैंने इसमें कोई चीनी नहीं डाला है, तरबूज खुद ही इतने मीठे होते हैं तो उससे ये जो जूस बने हैं काफ़ी स्वादिष्ट और काफ़ी मीठे। तो आप चाहें तो इसमें थोड़े से आइस क्यूब डाल करके और फिर इसे सर्व कीजिए। अभी मैं कश्मीर में हूँ तो यहाँ अभी थोड़ा ठंडा है तो मैं इसमें आइस क्यूब नहीं डाल रही हूँ। तो देखिए बहुत कम टाइम में और ढेर सारा जूस बन करके रेडी हो गया है। तो मैं इसे थोड़ा सा टेस्टी करने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा काला नमक। तो थोड़ा सा काला नमक डालने से ना इसका जूस का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। साथ ही थोड़े से यहाँ पर डाल दीजिएगा आप काली मिर्च और इसे एक बार हम मिक्स कर लेंगे। तो टनटना बहुत जल्दी देखिए जूस बन करके रेडी हो गया है। तो फ्रेंड आप सभी को हमारे घर इनवाइट है जूस पे, तो आइए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो नई रेसिपी के साथ।